नमस्कार, मैं Abha Sharma Jawas, प्रभु की इच्छा से आपके सम्मुख ब्रह्म पुराण का संक्षिप्त रूप लेकर उपस्थित हुई हूँ। अठारह पुराणों में से यह प्रथम महापुराण कहा गया है। अब तक ब्रह्म पुराण में हमने धुंधुमार के नाम किस कारण पड़ा तथा सत्यव्रत ने किस प्रकार विश्वामित्र के पुत्र को छुड़ाया, इन सब बातों पर विचार किया। इस भाग में हम राजा सागर का चरित्र तथा इक्ष्वाकु वंश के मुख्य मुख्य राजाओं का परिचय जानेंगे। राजकुमार सत्यव्रत भक्ति, दया और प्रतिज्ञावश विनयपूर्वक विश्वामित्र जी की स्त्री का पालन करने लगे। इससे मुनि बहुत संतुष्ट हुए। उन्होंने सत्यव्रत से इच्छानुसार वर मांगने के लिए कहा। राजकुमार बोले, मैं इस शरीर के साथ स्वर्गलोक में चला जाऊँ तथा अनावृष्टि का भय दूर हो जाए। तब विश्वामित्र ने उसे पिता के राज्य पर अभिषिक्त करके उसके द्वारा यज्ञ कराया। वे महातपस्वी थे। उन्होंने देवताओं तथा वशिष्ठ के देखते देखते सत्यव्रत को शरीर सहित स्वर्गलोक में भेज दिया। उनकी पत्नी का नाम सत्यरथा था। वह केकय कुल की कन्या थी। उससे हरिश्चंद्र नामक निष्पाप पुत्र को जन्म दिया। राजसूय यज्ञ का अनुष्ठान करके वे सम्राट कहलाए। हरिश्चंद्र के पुत्र का नाम रोहित था। रोहित के हरित और हरित के पुत्र चयंचु हुए। चयंचु के पुत्र का नाम विजय था। वे संपूर्ण पृथ्वी पर विजय प्राप्त करने के कारण विजय कहलाए। विजय के पुत्र राजा रुरुक हुए, जो धर्म और अर्थ के ज्ञाता थे। रुरुक के वृक वृक के बाहु और बाहु के सगर हुए। वे गर अर्थात विष के साथ प्रकट हुए थे, इसलिए उनका नाम सगर हुआ। उन्होंने भृगुवंशी और मुनि से आग्नेय अस्त्र प्राप्त कर तालजंघ और हैहय नामक क्षत्रियों को युद्ध में हराया और समूची पृथ्वी पर विजय प्राप्त की। फिर शक, पहलव तथा पारदों के धर्म का निराकरण किया। मुनियों ने कहा, सगर की उत्पत्ति गर के साथ कैसे हुई? उन्होंने क्रोध में आकर शक आदि महातेजस्वी क्षत्रियों के कुलोचित धर्मों का निराकरण क्यों किया? यह सब विस्तार पूर्वक सुनाइए। लोहर्षण जी ने कहा, राजा बाहु व्यसनी थे, अतः पहले हैय नामक क्षत्रियों ने ताल जंघों और शकों को सहजता से उनका राज्य छीन लिया।
यवन, पारद, कंबोज तथा पहलव नाम के गणों ने भी हैहयों के लिए पराक्रम दिखाया। राज्य छिन जाने पर राजा बाहु दुखी हो पत्नी के साथ वन में चले गए। वहीं उन्होंने अपने प्राण त्याग दिए। बाहु की पत्नी यादवी गर्भवती थी। वे भी राजा का सहगमन करने को प्रस्तुत हो गई। उन्हें उनकी सौतन ने पहले से ही जहर दे रखा था। उन्होंने वन में चिता बनाई और उस पर आरूढ़ हो पति के साथ भस्म हो जाने का विचार किया। भृगुवंशी और मुनि को उनकी दशा पर बड़ी दया आई। उन्होंने रानी को चिता में जलने से रोक दिया। उन्हीं के आश्रम में वह गर्भ जहर के साथ ही प्रकट हुआ। वही महाराज सगर हुए। औरव ने बालक के जातकर्म आदि संस्कार किए। वेद शास्त्र पढ़ाए तथा आगन्य अस्त्र भी प्रदान किया, जो देवताओं के लिए भी दुस्सह है। उसी से सगर ने हैवंशी क्षत्रियों का विनाश किया और लोक में भारी कीर्ति प्राप्त की। तदनंतर उन्होंने शक, यवन, कंबोज, पारद तथा पहलव गणों का सर्वनाश करने के लिए उद्योग किया। वीरवर महात्मा सगर की मार पड़ने से वे सभी महर्षि वशिष्ठ की शरण में गए और उनके चरणों पर गिर पड़े। तब महातेजस्वी वशिष्ठ ने कुछ शर्तों के साथ उन्हें अभयदान दिया और राजा सगर को रोका। सगर ने अपनी प्रतिज्ञा तथा गुरु के वचन का विचार करके केवल उनके धर्म का निराकरण किया और उनके वेश बदल दिए। शकों के आधे मस्तक को मुंडाकर विदा कर दिया गया। यवनों और कंबोजों का सारा सिर मुंडा दिया। पारदों के सारे केश उड़ा दिए। धर्म विजय राजा सगर ने इस पृथ्वी को जीतकर अश्वमेघ यज्ञ की दीक्षा ली और अश्व को देश में विचरने के लिए छोड़ा। वह अश्व जब दक्षिण पूर्व समुद्र के तट पर विचर रहा था, उस समय किसी ने उसको चुरा लिया और पृथ्वी के भीतर छिपा दिया। राजा ने अपने पुत्रों से उस प्रदेश को खुदवाया। महासागर की खुदाई होते समय उन्होंने वहाँ आदि पुरुष भगवान विष्णु को, जो हरि, कृष्ण और प्रजापति नाम से भी प्रसिद्ध हैं, महर्षि कपिल के रूप में शयन करते देखा। जागने पर उनके नेत्र के तेज से वे सभी जलकर भस्म हो गए। केवल चार ही बचे, जिनका नाम था बहिर्केत, सुकेत, धर्मरथ और पंचनद। ये ही राजा के वंश चलाने वाले हुए। कपिल रूपधारी भगवान नारायण ने उन्हें वरदान दिया कि राजा इक्ष्वाकु का वंश अक्षय होगा और उनकी कीर्ति कभी मिट नहीं सकती।
भगवान ने समुद्र को सगर का पुत्र बना दिया और अंत में उन्हें अक्षय स्वर्गवास के लिए भी आशीर्वाद दिया। उस समय समुद्र ने अधैर्य होकर महाराज सगर का वंदन किया। सगर का पुत्र होने के कारण ही समुद्र का नाम सागर हुआ। उन्होंने अश्वमेघ यज्ञ के उस अश्व को पुनः समुद्र से प्राप्त किया और उसके द्वारा सौ अश्वमेध यज्ञ के अनुष्ठान पूर्ण किए। हमने सुना है कि राजा सागर के साठ हज़ार पुत्र थे। मुनियों ने कहा, साधुवर, सगर के साठ हज़ार पुत्र कैसे हुए? वे अत्यंत बलवान और वीर किस प्रकार हुए? लोमहर्षण जी ने कहा, सगर की दो पत्नियाँ थी, जो तपस्या करके अपने पाप दग्ध कर चुकी थी। उनमें बड़ी रानी विदर्भ नरेश की कन्या थी, उनका नाम केशिनी था। छोटी रानी का नाम महती था। वह अरिष्ट नेम की पुत्री थी तथा परम धर्म परायण थी। इस पृथ्वी पर उसके रूप की समता करने वाली दूसरी कोई स्त्री नहीं थी। महर्षि औरव ने उन दोनों को इस प्रकार वरदान दिया, एक रानी साठ हज़ार पुत्र प्राप्त करेगी और दूसरी को एक ही पुत्र होगा, किंतु वह वंश चलाने वाला होगा। इन दो वरों में से जिसकी जैसी इच्छा हो, वह उसे प्राप्त कर ले। तब उनमें से एक ने साठ हज़ार पुत्रों का वरदान ग्रहण किया और दूसरी ने वंश चलाने वाले एक ही पुत्र को प्राप्त किया। मुनि ने तथास्तु कहकर वरदान दे दिया। फिर एक रानी के राजा पंजन्य हुए। दूसरी ने बीज से भरी हुई एक तुम्बी उत्पन्न की। उसके भीतर तिल के बराबर साठ हज़ार गर्भ थे। वे समयानुसार सुखपूर्वक बढ़ने लगे। राजा ने उन सभी गर्भों को घी से भरे हुए घड़ों में रखवा दिया और उनका पोषण करने के लिए प्रत्येक के पीछे एक एक धाय नियुक्त कर दी। तत्पश्चात क्रमशः दस महीनों में सगर की प्रसन्नता बढ़ाने वाले वे सभी कुमार उठ खड़े हुए। पंजन्य ही राजा बनाए गए। पंजन्य के पुत्र अंशुमान हुए, जो बड़े पराक्रमी थे। उनके पुत्र दिलीप हुए, जो खटवांग के नाम से भी प्रसिद्ध हुए, जिन्होंने स्वर्ग से यहाँ आकर दो घड़ी के ही जीवन में अपनी बुद्धि तथा सत्य के प्रभाव से परमार्थ साधन के द्वारा तीनों लोक जीत लिए। दिलीप के पुत्र महाराजा भगीरथ हुए, जिन्होंने नदियों में श्रेष्ठ गंगा को स्वर्ग से पृथ्वी पर उतारा, समुद्र तक पहुँचाया और उन्हें अपनी पुत्री बना लिया। भगीरथ की पुत्री होने के कारण ही गंगा को भगीरथी कहते हैं। भगीरथ के पुत्र राजा श्रुत हुए। श्रुत के पुत्र नाभाग हुए, जो बड़े धर्मात्मा थे। नाभाग के पुत्र अम्बरीश हुए, जो सिंधु द्वीप के पिता थे।
सिंधु द्वीप के पुत्र अयुताजित हुए और अयुताजित से महायशस्वी ऋतुपर्ण की उत्पत्ति हुई, जो द्वित विद्या के रहस्यों को जानते थे। राजा ऋतुपर्ण महाराज नल के सखा तथा बड़े बलवान थे। ऋतुपर्ण के पुत्र महायशस्वी आर्तुरपणी हुए। उनके पुत्र सुदास हुए, जो इंद्र के मित्र थे। सुदास के पुत्र को सौदास कहा जाता है। वे ही कलमाशपाद के नाम से विख्यात हुए तथा राजा मित्रसह भी उन्हीं का नाम था। कलमाशपाद के पुत्र सर्वकर्मा हुए। सर्वकर्मा के पुत्र अरण्य थे। अरण्य के दो पुत्र हुए, अनमित्र और रघु। अनमित्र के पुत्र राजा दुलीधु थे। उनके पुत्र का नाम दिलीप हुआ, जो भगवान श्री राम के पिता प्रपितामह थे। दिलीप के पुत्र महाबाहु रघु हुए, जो अयोध्या के महाबली सम्राट थे। रघु के अज और अज के पुत्र दशरथ थे। दशरथ से महायशस्वी धर्मात्मा श्री राम का प्रादुर्भाव हुआ। श्री रामचंद्र जी के पुत्र कुश के नाम से विख्यात हुए। कुश से अतिथि का जन्म हुआ, जो बड़े यशस्वी और धर्मात्मा थे। अतिथि के पुत्र महापराक्रमी निषद थे। निषद के नल और नल के नभ। नभ के पुंडरीक और पुंडरीक के क्षेम धनवा थे। क्षेम धनवा के पुत्र महाप्रतापी देवानिक थे। देवानिक से अहिनगु अहिनगु से सुंधवा सुंधवा से राजा शल शल से धर्मात्मा उक्य उक्य से वज्रनाभ और वज्रनाभ से नल का जन्म हुआ। मुनिवरों, पुराणों में दो ही नल प्रसिद्ध हैं। एक तो चंद्रवंशीय वीरसेन के पुत्र थे और दूसरे इक्ष्वाकु वंश के धुरंधर वीर थे। इक्ष्वाकु वंश के मुख्य मुख्य पुरुषों के नाम बता दिए गए हैं। ये सूर्यवंश के अत्यंत तेजस्वी राजा थे। अदिति नंदन सूर्य की तथा प्रजाओं के पोषक श्राद्ध देव मनु की इस सृष्टि परंपरा का पाठ करने वाला मनुष्य संतानवान होता है और सूर्य का सायुज्य प्राप्त करता है। धन्यवाद।